नमस्ते, welcome to my channel cooking tasty. एक और नया वीडियो मैं आप सभी के सम्मुख लाई हूँ। इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही पौष्टिक दलिया। यूँ तो दलिया, गेहूँ का दलिया बनाते ही हैं और कई तरीक़ों से बनाया जाता है, लेकिन अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे इन पौष्टिक सब्जियों का यूज़ करते हुए, जिसमें गाजर, टमाटर, धनिया, मिर्ची, करी पत्ता हमने यूज़ किया है, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक हैं। और इन सभी में प्रचुर मात्रा में vitamin A, C, fibre, calcium पाया जाता है, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर हमने धनिया के साथ साथ धनिया की डंठल को भी यूज़ किया है। और अब हम लेते हैं एक कढ़ाई, उसमें हम ऐड करते हैं आधा लीटर पानी। आधा लीटर से थोड़ा और भी डाल सकते हैं। दलिया को हम उस पानी में डालते हैं और पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से उबलने देते हैं। इस दलिया को हमने रात में भिगाने रख दिया था। रात में भिगाने से दलिया काफ़ी अच्छा हो जाता है और आसानी से बन जाता है, पकने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। अब हम दे, देखते हैं कि जो गेहूं का दलिया है थोड़ा उसमें पारदर्शी हो गया है या ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करते हैं जो हमने गाजर को हमने कद्दूकस कर लिया है, बिल्कुल बारीक बारीक हमने गाजर को कद्दूकस कर लिया है। और हाँ, इसमें जो हमने टमाटर का यूज़ किया है, टमाटर के भी हमने छिलके निकाल दिए हैं। छिलके निकालने के बाद उसको हमने लंबाई में कट किया है। अब हम इसमें करी पत्ता लीव्स ऐड करते हैं और जो हमने टमाटर काटे थे लंबाई में उसको ऐड करते हैं। साथ ही दो तीन हरी मिर्ची और हरा धनिया की डंठल भी हम इसमें डालते हैं, वो भी बहुत सारे गुणों से भरपूर रहती है। और हम अच्छी तरह से मिक्स करते हैं हरा धनिया डालने के बाद भी। करीब पाँच मिनट के लिए हम इसको अच्छी तरह से उबलने देंगे और एक्स्ट्रा हरी मिर्ची निकाल देंगे, क्योंकि दलिया को कभी-कभी बच्चे भी खाते हैं तो जिसको पसंद है वो खा सकते हैं, अदरवाइज़ हम उसको निकाल देंगे। तो देखा ना, थोड़ी ही देर में बन गया है हमारा दलिया।
अगर आप पहली बार हमारे इस यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। अब हम फ्लेम ऑफ करते हैं और गर्मा गर्म दलिया को हम सर्व करते हैं। इस दलिया की खास बात यह है कि हमने यह दलिया बिना घी के, बिना तेल के और बिना मसालों के बना करके तैयार किया है। बिना घी तेल मसालों के भी यह बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। हाँ, अगर कोई इसमें खाते समय देसी घी डालना चाहे तो इसका स्वाद और बढ़ जाता है। उस तरीके से भी हम यह दलिया खा सकते हैं। तो आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you.